तो इस चैप्टर से संबंदित आगे और भी चैप्टर से इसलिए अगर सभी चैप्टर को ध्यान से देखेंगे और इसको समझ लेंगे तो आगे के चैप्टर पर दिक्कत नहीं जाएगी सबसे पहले हम देखते हैं समरूप आकृतिया कि से कहते हैं तो हम देखते हैं है यहां दो ब्रत है और वर्ग है कि यह प्रत हैं और सम्रूप त्रवज है और दोर तिरवज हों sì, इंट वह एक एक छोटा भरग है, एक बड़ा तो हम को यहां पर साईज बढ़ देख रही है या तो हम धिनेस विखती है कि सम्रूप साइज तथा आकार दोनों में तमान होती है साइज और आकार दोनों में समान होती है और समरूब में साइज अलग-अलग होती है लेकिन आकार शेप एक साव होता है क्लियर तो इन दोनों में अंतर अच्छी साथ देख लेंगे अब हम देखते हैं अगला आर्टिकल अब हमको यह कंडिसें दी हुए है कि दो बहुबज समरूफ होते हैं यदि उनके संगत कॉन बराबर हों और इनकी संगत हो जाए एक ही एनुपाक्ट में यहां पर कोई चत्रवस दी होगे है आपको दो चत्रवस देख रहे हैं उनके हम कौण देखते हैं कौण संगत कौण संगत कौण पर देखते हैं कौण D इसके संगत क्या है कौण S दोनों को मान कितना दिया है 85 कौण C और उसके संगत कितना है कौण R कितना दिया हुआ है 70 कौण A इसके संगत कौण P इसका मान है 105 डिग्री कौण B बराबर कौण Q इसका मान है 100 तो संगत कौण बराबर है कैसे हैं संगत कौण बराबर है clear अब हम देखते हैं भुजाओं का अनुपात भुजाओं का अनुपात तो हम देखते हैं कि A B D अपान P Q कितना दिया हुआ है A B की लंबाई दिया है 1.5 और P Q की लंबाई दिया है 3.0 इसको सॉल्व करके तो बनवाइट 2 आ जाएगा हम दूसरा देखते हैं A D अपान P S A D दिया हुआ है 2.1 अपान 4.2 इसकी वैल्यू भी 1.2 आती है तीसरा देखते हैं B C अपान Q R B C दिया हुआ है 2.5 Q R दिया हुआ है 5 यह हो जाएगा 1.2 फिर हम दिखते हैं D C अपान S R D C दिया है 2.4 4.8 A B बनवाइट 2 है तो इस पर से दिख रहा है हमको कि A B अपान P Q A D अपान P S B C अपान Q R और D C अपान S R इसका मलब होता है बोजाएं संगत भुजाएं अनुपातिक है तो हमको दोनों कंडिशन संतुष्ट हो रही हैं संगत कौन पराबर हैं भुजाएं अनुपातिक है इसका मलब क्या हो जाएगा कि यह चत्रबुज जो है आपका कौन सा चत्रबुज A B C D समरूप है चत्रबुज P Q RS इस हम समरूप होंगे क्लियर क्योंकि संगत कौन बराबर हैं और संगत हो जाएं अनुपातिक हैं क्लियर अब हम यहां देखते हैं कि हमको दो चत्रबुज दे होगे है ठीक है तो यहां पर कौन सभी के नभ्यान से संगत कौन बराबर हैं अब देखेंगे कि सभी कौन कौन D बराबर कौन S बराबर 90 सारे कौन ए बराबर कौन पी बराबर 90 यह सबी बराबर हैं संगत कौन बराबर हैं अब भोजाओं का अनुपात संगत हो जाओं का अनुपात आप इसको देखेंगे तो हम देखते हैं आपर कि A B अपन P Q A B कितना है? 3 और P Q कितना है? 3.5 ठीक है? और दूसरा देखते हैं B C अपन Q R B C है 3 Q R equal to 1 तो हम देखते हैं A B अपन P Q not equal to B C upon Q R इसका मतलब क्या हो गया? अंगत हो जाएं अनुपातिक नहीं है इसका मतलब यह है चत्रबुच कौँसा चत्रबुच? A B C D समरूप नहीं है समरूप नहीं है कौँसे चत्रबुच से? P Q R S से यह समरूप नहीं है क्यों नहीं है? क्योंकि भुजाएं अनुपातिक नहीं है अब हमों यहां पर खालिस्तान दी हुए है इसमें सही भरना है सभी बृत बृत कोüyor है हो सकती है इसलिए इसका पहल सही आंसर क्या होगा समरूप सभी बारक है बारक की इसलिए सर्भाग सीन हो के इसका सही आंसर क्या होगा सम्रूप सभी संभाउ तरब संभाउ होते हैं इसमें सही आंसर होगा संभाउ भुजाओं की समान संख्या वाले दो बहुच संभाउप होंगे यदि उनके संगत कौन बराबर हों यहां पर क्या आएगा? बराबर और उनकी संगत भुजाए अनुपातिक हों समानुपाति हों यहां समानुपाति आजाएगा अब हमको यहां पर दो भिन भिन योगमों के उधार्ण देना है समरूप आकृतियां और ऐसी आकृतियां जो समरूप ना हो सकते हैं ही हैं है तो आप कोई भी एक और यह सकते हैं यह सब्रूप आते हैं तो Two त्रूपज बनाएंगे प्रूप तरूपज आए यह यह से मालूब भुजा है आपकी धरी सेंटीमींटर और ऑर अधिरी है अधिरी हम दूसरी लेकिशालते आधि यह फाइव है यह फाइव है और यह फाइव है तो यह दोनों तुर्बश कैसे होंगे सम्रूप और दूसरे के लिए हम एक वर्ग ले लेंगे वर्ग कैसा 90 डिग्री 90 90 90 और दूसरा एक हम ले लेंगे समानत्य चत्वोज यहां पर हम कौन जो है 90 नहीं होगे ठीक है यहां अलग-अलग कौन होगे यह जो सम्रूप नहीं है कि लिए विजए इसके आपको दो डाइगरम कोई भी बना सकते अब हमको इसमें बताना है कि सम्रूप है की नहीं है तो हम यहां देखते हैं कि पहले भुजाओं को रूपाद देखते हैं हम यहां देखते हैं एबी अपॉन पी क्यू एबी कितना है थिरी पीक्यू है बन पॉइंट फाइब एक्वाल टू कि इसको देखते हैं बी सी अपॉन क्यू आर बी सी है अपका थिरी यू आरे बन पॉइंट फाइफ का इमान वी टू आ गया तीसरा देखते हैं पी एस एडी अपॉन पी एस त्री अपॉन पॉन पॉन फाइप दू और चौथा है डी सी अपॉन एस आर आप फॉन पॉन पॉन फाइप एक्वाल टू तो इसका मलब हो जाए अनुपार देखाए तंगत हो जाए नुपातिक है लेकिन संगत कॉण बरावर नहीं है कार्ण हम देखते हैं कि कॉण D 90 है कॉण D कितना है 90 का लेकिन कॉण S वह आपका 90 नहीं है clear हम यहां दिखते हैं कि कौण 90 है यह भी 90 है यह भी 90 है यह भी 90 है यह भी 90एल- संगत कॉण बरावनी है समरूप तरबोज चत्रबोज समरूप नहीं है इसका अंसर क्या होगा दोनों चत्रबोज कि समरूप नहीं है इस लिए कि ओके थेंक्यू